फाइनली, किंग ओफ बॉलिवुड यानि कि शारु खान दे फैन्स दी वेट हुन खतम हुई क्योंकि उना दी मोस्ट वेटल फिल्म पठान दा ट्रेलर रिलीज हो जोकिया तिर रिलीज हो दिया ही इस ट्रेलर ने लोका दी अटेंशन अपड़े वाल खिच लई फाइफ मिनट्स दे अंदर ही क्वाटर मिलियन व्यूज इस ट्रेलर ने टच कर ले सी ट्रेलर दी स्टार्टिंग हो रही है जौन अब्राहिम दी एंट्री दे डिम्पल का बाडिया दे वाइस ओवर दे वेच कहानी दी इंट्रोड़क्शन दे नाल ते फिर उस तो बाद तमाकेदर डायलोग तुम्हें मानना वाजी के लिए पटान तो आया फिल्म दा एक्शन आउटस्टेंडिंग हो नवाल है जिस गल्दा अंदाजा इस ट्रेलर दे विच दिखाए गई सीन्स तो लाग रहा है बहुत बरी की दिनाल कट टू कट इस ट्रेलर नो पेश कीता गया है क्योंकि जदो दिखाण लई बहुत कुछ होवे ता एसे तरह ही ट्रेलर नो फास्ट पेस रख्या जान्दा है फिल्म दी कहाणी दे विच एक टर्निंग पॉइंट लेके आँगी दिपिका बादकोन क्योंकि उना दा क्यारेक्टर काफी स्ट्रॉंग दिखाई दे रहा है ते आफकोर्स उना दी केमिस्ट्री शारू खान देनाल ओन स्क्रीन फाइरिंग है एक सेकेंड लईवी ट्रेलर तो नजर नहीं हट दी क्योंकि वी एफेक्स, बैग्राउंड म्यूजिक, कलर करेक्शन ते डायलोग्स दे उते खासी मेनत कीती गई है जद ट्रेलर एना कमाल होवे ता देखन वाली गल ए है कि पठान फिलम केडे नवे रेकर्ड्स कायम कर जाएगी फिलम दे विच शारु खान दी लुक्स डैशिंग ने कौन कैसागद है कि उना दी एज 57 येज ओल्ड है शारु खान दे फैन्स इस विले काफी खुशने क्योंकि लगबग चार साल दी गैप तो बाद उना दी फिलम देख़नों मिल रही है इस तो पहला जीरो रिलीज होई सी तेहुन पठान दे नाल ओनादा कमबग है पठान फिलम दो लेके लोगां दे विच काफी एकसाइटमेंट है डिफरेंट तरीके दे कॉमेंट्स लोग करते होई दिखाई दे रेने जिनना विचो एक हाईलाइटिट कॉमेंट है यू कैन इगनोर बॉलिवोड बट यू केनाट इगनोर शारु खान ओडियन्स दे नाल नाल इस फिल्म तो बॉलिवोड इंडस्ट्री नोवी काफी उमीदा ने दासदे ये तुहानों कि ए फिल्म हिंदी तमिल ते तेल को दे विच रिलीज कीती जा रही है 25 जनवरी दो हुजार ताइनो ए फिल्म सिनिमा करांदे विच रिलीज होन वाली है लोग काफी एकसाइटेड ने टू विटनस दी स्पाई यूनिवरसिटी बाई या शिराज फिल्म्स एक सोल्जर ये नहीं बूचता देश ने उसके लिए क्या किया पूचता है वो देश के लिए क्या कर सकता है तो हानू की में दा लगया ए ट्रेलर एसानू कमेंट करके जरूर दसनाते इसे तरह दिया होर वीडियोज देले जुडे रेना जी मीडिया ग्रूप देनाल जैहिंद